तो जी शुरुबात हो गई हमारे जैसलमीर के दिन की आज हम थोड़ा आराम से उठे रिलाक्स्ट रखा चूंकि कल काफी लंबी ड्राइब की थी अल्मोस्ट पंदरा घंटे जादा की कियो गया और रात को इतना जादा हम थोड़ा सा तेन्स हो गए और उसकी वज़े से गाड़ी भी बीच में कुछ दिक्कत आ गई थी जिसकी वज़े से हम और डिलेड हो गए आगे बढ़ रहे हैं आज का प्लान है कि जैसलमीर का फोर्ट जाते हैं पहले और यहां का फोर्ट एक्स्प्लोर करते हैं उसके साथ में मार्केट देखेंगे क्या है मार्केट के अंदर तो चलते हैं जी आगे यह जैसलमीर का फोर्ट है और इस फोर्ट्रेस की एक खास बात है इसका कलर देखिए जैसलमीर में जो पत्थर है उसका रंग कुछ इसी तरीके का गोल्डन से कलर का होता है अगे मुजीम बगेरा सब बंड है क्यों प्राजय सब चल गया है तब आज सुब आज शुब है निकल सले आज लेके जाएंगे पीक वजी तो पूरा फोट फोट वगेरा सब बंड है और तो पूरा साथ एसे खुला है लोग रेते इसकंदर बाकी उसका मेल बंड है मेल ब बाकी मार्केट और सबस्बन्लै पुरा जैसल्मेर बंड है इसको लेजाने बास फुलेगा ले य पटों की हवेली वागेरा वो भी बंद गया तो आज खुलेगा कुछ याज मैंने खुलेगा रही है तो सिर्फ एक व आप दो गंटे कुंटे वाद आजा लोगी एक तिन दोडे बार खुल जागा तो फुर्च जागा वोटिंग वगर सबंद्ध है अब बार्ष देखें लुद्रवा यहां से 17 km दूर है इलिया का सबसे बड़ा जैन तैंपल है अपर बहुत है एकल प्रवक्षे पेड़ है तो पूरा सराफित होगी अभी भी पक्सी वगए पत्थर में तर्मोड होगी है अब देखने लाए में दिखने प्लाल ने लुद्रवा ने प्ट्षर के पेड़ है पुरा पथर में कनवर्ट होगी यह कुछ नाया है तो जो मैं समझता हूं पेड जो है फॉसिल में कनवर्ट होगया तो आज जिस दिन हम आएं यहां फोड़ देखने का प्लान ता आज हमारा तर आज के दि बहुत ही शोक वाली स्थिती है यहां पर जैसल मेर में आज और उसकी वज़े से सारे सब कुछ बंद है इन फैक्ट जो लोग गाइड का काम करते हैं वो लोग भी आज यहां पर पूरा शोक का महौल है बहुत जादा तो यह लोग मुझे बता रहे हैं कि आज जैसल मेर के अंदर तो आप कुछ नहीं भूम सकते या तो आप रिलाक्स करें या फिर आप जैसल मेर के साथ में पत्थर में कनवर्ट हो तो उसके ओपर पक्षी ऐसे दिखते प्थर बने हुए दिखाई देंगे वहां पर उस पे पत्थर पे इस्टाचू बने हुए पत्थर के पंची आज वहां दिखाई देते हैं ऐसा इनका कहना है तो इम एक्साइटेड यह कितना दूर मुझे लगता है एक इंट्रेस्टिंग चीज होगी जब हम बाकी कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो क्यों ना लुद्रवा जाकर के देखा जाए देखते हैं वहां पे पेड़ मिलता है नहीं मिलता पक्षी मिलते हैं नहीं मिलते और अगर मिलते हैं तो यह सच में एक जबरद अगर जाती है तो इवनिंग में संसेट के टाइम पर हम वहां जाने का प्लान करते हैं और फोर्ट का विजट कल के लिए रखते हैं कि कल फोर्ट जहां तक है ओपन हो जाएगा तो हम चल रहे हैं अभी रस्ते में लुद्रवा के और जैसा मैंने बता है जहां नजर दोड़ाओ इसी रंग का पत्तर मिलता और जैसल मेर में भी जैसा हमने गुजरात में देखा था बहुत सारी विंड मिल्स लगी हुई है तो विंड मिल विंड अनर्जी को पूरा पू पर जुचिछ करेंगे यहां पर पतंग माजी जरूर की जाए इस हवागा पूरा लुथ पोटाया जाए बागी बात करेंगे जो रोड है जिस पर मैं चल रहा हूं सम्वाली रोड पे इस रोड पे काफी अच्छी बड़ी बड़ी प्रोपर्टीज है मैंने जो भुक किया मैंने तो जैसल मेर के दूसरे एंड पर बुक कर लिया बट तूवर्ड दिस साइड अफ जैसल मेर दरा वाइट नंबर अफ प्रोपर्टीज विच इंक्लूड प्रोपर्टीज लावा भी बहुत सारी लाइन से अच्छी अच्छी प्रोपर्टीज है पुछ बाहर से तो मेरे को बताना कमेंट्स के अंदर प्रोपर्टी कैसी है और बाकि लोगों को भी हल्पो की कमेंट्स में पड़ने के बाद कुछ 400 साल पहले मंदिर दुबारा बनाए गए जो हमने स्टोरी बताई थी जैसल मेर के जो किंग थे इन से पूचके लुदरवा एक क्लाइन था उसके लोगों ने यहां पर इन मंदिरों का निर्मान करवाया और इन मंदिरों का काफी काफी माना जाता है काफी अच्छी मान यहां चांदार है जो वन वी एंटर इंसाइड दी प्रिमाइसे वी अग्रीटेड विग दिस लॉंग बेग भी इंट्री गेट है और इसके अंदर की नकाशी देख के लगता है इस रिली ओल्ड बहुत पुरानी नकाशी है बट स्टिल बहुत ही अच्छी कंडिशन में इ इसका रेस्टोरेशन जो हमने बोला था फॉर हंड्रेड यर्स बाक लुदरवा क्लान ने इसका रेस्टोरेशन किया था इस पूरी साइट का अगर इस मंदिर को डिटेल में देख तो इस मंदिर के अंदर की नकाशी सच में बहुत अच्छे है चाहे वो इन पिलर्स के स्थाइब है तो आपको मेरको धिक्री हो की है !.. अब सीधे चलते हैं कल्प व्रिक्ष की तरफ जिसकी बारे में सुनके जिसके बारे में जानके हम यहां पर आये थे हमने स्टोरी सुनी इसके बारे में कि यहां कल्प व्रिक्ष था और वो कल्प व्रिक्ष पत्थर में तब दील हो गया शापित कल्प व्रिक्ष जो पत्थर मैंने यहां आने के बाद यहां पर लोगों से जब बात की तो मुझे पता लगा कि यह कल्प व्रिक्ष जो है यहां पर तकरीबन सत्युक के समय में कल्प व्रिक्ष होगा करता था पर आज यहां पर इसका सिर्फ एक मॉडल है यहां पर लगाया गया है तो as it is said it is still it is still holds a value for people from the perspective of pilgrimage बट हां यह असली पेड नहीं है यह एक मॉडल है पत्थर का मॉडल है जिसे यहां पर लगाया गया है दरशनारतियों के लिए और उनके देखने के लिए इस मॉडल को असली पेड जैसे ही बनाया गया तने के ओपर आप पेड की स्ट्रक्चर बनाई गई और उसको कवर किया गया है खास चीज जो इस मंदिर की मुझे लगी वह लगी यहां की नकाशी सच में देखने लायक है और जैसल मेर के अंदर इस नकाशी को देखने के लिए जरूर आना चाहिए ज्या कहानी है इस मंदिर की जैसल मेर से पधर में तबदील हो गया और उसके उपर जो पक्षी बेटे थे वह भी पसब पत्थर वन गया अब जो मैं यह प्रेड पेड़ देखता हूं जो मैं समझतों यह असली नहीं है अना यह अपने सत्यूप में असा कलप पर होता था इसके लिए भड़ा उपता तो तो इसके तो यह पूरा पूरा आर्टिफिशल है जो जो लुदरवा क्लाइन के लोगों ने जब यह बनवाया मंदिर बनवाया तभी यह कलप रिक्ष भी तो यह उन्होंने जब शाप दिया था जब अधिनार जी ने बोला कि लोग काम नहीं करेंगे उस टाहिं पूरा बना दिया ओवराल हम लोगों का थोड़ा सा आने का disappointment हो गया बट हाथ इस अच ब्यूटिफुल साइट और जसल में राएं और एसी जिगह पर राजस्थान में आएं और आपको पदारो मारे देश ना सुनाई दे ऐसा नहीं हो सकता